अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? This is Prof Muhammad Afzal. Guys, आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप लोगों को वेलकम है जी मेरे इस चैनल पे। और, अ, मैं साथ साथ में मैच एंजॉय कर रहा हूँ, साथ साथ में मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो गाइस, इंग्लिश की Pairing Scheme आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इंग्लिश की Pairing Scheme जो है वो डिस्कस करने से पहले जो वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें, ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर दें, इस वीडियो को लाइक करें और अच्छे वाला कमेंट भी करना। और पीछे नसीम शाह का ओवर भी चल रहा है। तो गाइज़, अभी जस्ट Pairing Scheme डिस्कस करने जा रहा हूँ। अभी थोड़ी देर तक मैं, अ, गेस भी वन बाई वन अपलोड करना शुरू कर दूंगा और कल तक सारे के सारे इंग्लिश का गेस भी कंप्लीट हो जाएगा। लाहौर बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं उनका पेपर नहीं है, जबकि बाकी बोर्ड के जो पेपर्स हैं उन स्टूडेंट्स हैं उनका पेपर है। तो उनके लिए ये वीडियो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। और साथ ही साथ कल से फ़िज़िक्स की वीडियोस भी आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि फ़िज़िक्स का पेपर सबका है। तो गाइज़, अब ये जो है मैंने, अ, यूट्यूब ऑडियंस के नाम से एक ग्रुप बनाया हुआ है। तो आप लोग जो हैं, अ, नीचे, अ, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके आप उस WhatsApp group का हिस्सा बन सकते हैं ताकि हमारी कम्युनिकेशन थोड़ी फास्ट हो जाए। दूसरी बात यह है कि गाइज़, मैंने Pairing Scheme 2024 सारी की सारी डि-, डिस्कस की हुई हैं, उसके भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हुए हैं, उस पर क्लिक करके आप वो भी दे सकते हैं। गेस भी लास्ट ईयर का अपलोड किया हुआ है, पार्ट 1 का, पार्ट 2 का, 2023 का, तो वो जो गेस है वो भी आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। और गाइज़, इसके अलावा मेरे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जितने भी, अ, अ, जगहों पे मैं मौजूद हूँ, मैंने लिंक शेयर किए हुए नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप उन पे क्लिक करके आप, अ, वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अब हम चलेंगे इंग्लिश की Pairing Scheme की तरफ, और मैं आपको पहले ये समझाऊंगा कि इंग्लिश में कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं और आपने उनको अटैम्प्ट किस तरीके से करना होता है। और गाइज़ उसके अलावा, अ, अ, साथ-साथ ही मैं उसके बाद फौरी फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको गेस भी बताने वाला हूँ कि इंग्लिश का जो गेस है वो क्या है। तो गाइज़, Pairing Scheme देखने के लिए जाना पड़ेगा मेरे लैपटॉप के डिस्प्ले पे, मोबाइल के डिस्प्ले पे। तो चलते हैं जनाब मेरे लैपटॉप के डिस्प्ले पे। Thank you very much. तो गाइज़ हम आ चुके हुए हैं जी Pairing Scheme 2024 English Second Year पे। तो अब हम देखेंगे जी इंग्लिश के पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन जो होते हैं आते हैं, अ, पेपर में आते हैं और उनकी तरतीब क्या होती है। तो जनाब सबसे पहला जो पोर्शन होता है वो मल्टीपल चॉइसेस का होता है। इंग्लिश के पेपर में बेसिकली, हम इंग्लिश के पेपर में जो है बेसिकली, अ, 20 एम सी क्यूज़ आते हैं। टोटल 100 मार्क्स का पेपर होता है, जिसमें से पहला क्वेश्चन जो है मल्टीपल चॉइसेस का है। और गाइस, अ, इसमें से 20 मल्टीपल चॉइसेस आते हैं और एक मल्टीपल चॉइस का एक नंबर होता है। तो ये जो ऑब्जेक्टिव पेपर आपका होता है, जो आपने पहले आधे घंटे में हल करना होता है, वो, अ, 20 मार्क्स का होता है। अच्छा गाइस, इसमें शामिल क्या-क्या चीज़ें होती हैं हम वो भी देख लें। बुक 2 है पहले सबसे, तो बुक 2 में से एक तो सिनोनिम्स आते हैं, एक तो सिनोनाइम्स आते हैं प्रोज़ में से, मॉडर्न प्रोज़ जिसको कहते हैं, तीन सिनोनाइम्स आते हैं और एक के जो हैं वो इनके छः मार्क्स होते हैं और तीन सिनोनाइम्स आते हैं हीरोज़ में से। मतलब ये तीन और तीन आ, मिला के, मतलब तीन मॉडर्न प्रोज़ में से, तीन मॉडर्न हीरोज़ में से, इनका भी मैं गेस अभी शेयर करने वाला हूँ। तो ये टोटल मिला के हो जाते हैं सिक्स मार्क्स। तो ये गाइस सिक्स मार्क्स का आपका पोर्शन होता है और वो नसीम शाह ने, सॉरी शाहीन शाह अफरीदी ने क्लीन बोल्ड कर दिया यॉर्कर मार के। मैच भी देख रहा हूँ साथ साथ में, मैं आपको बता भी रहा हूँ। अच्छा गाइस, उसके बाद फिर आ जाता है क्वेश्चन नंबर वन एम सी क्यूज़ में सी गुड बाय मिस्टर चिप्स। तो गुड बाय मिस्टर चिप्स में चार सिनोनिम्स आते हैं और चार मार्क्स का ये बेसिकली पोर्शन होता है। तो ये चार मार्क्स का ये पोर्शन होता है और गाइस आपने इसमें से चार ही नंबर लेने और चार अटेम्प्ट करने हैं। अच्छा गाइस, यहाँ पर एक गलती है, ये तीन सिनोनाइम्स नहीं आते मॉडर्न प्रोज में से, छः सिनोनाइम्स आते हैं और ये छः मार्क्स का होता है। यहाँ मैंने गलती से मिस्टेक कर दी, तो इसको आप मैनेज कर लें। ये छः नहीं, बेसिकली तीन तीन नहीं है, ये ये छः छः हैं और ये बारह नंबर का पोर्शन है टोटल। उसके बाद हम चलते हैं जी गुड बाय मिस्टर चिप्स पे। चार सिनोनिम्स आते हैं और ये फोर मार्क्स का पोर्शन होता है। सिमिलरली अब हम चलते हैं नेक्स्ट, प्रेपोजिशंस होती हैं। प्रेपोजिशंस भी पांच होती हैं, पांच मल्टीपल चॉइसेस इनमें से बनते हैं और पांच ही इसके नंबर होते हैं। इससे नेक्स्ट जो पोर्शन है वो होता है सेंटेंस करेक्शन का होता है। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में से आते हैं और सेंटेंस करेक्शन पांच मल्टीपल चॉइसेस आते हैं इसमें से और पांच नंबर का ही ये पेपर होता है, मतलब पोर्शन होता है। तो गाइज इसे आगे चलते हैं तो आपका आ जाता है क्वेश्चन नंबर टू। ये बुक टू में से होता है, मॉडर्न प्रोज होते हैं। इसमें होता है attempt any six short questions from nine, मतलब टोटल नौ शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, हमने इसमें से सिक्स करने होते हैं। एक क्वेश्चन के दो नंबर होते हैं और ये टोटल बारह मार्क्स का आपका पोर्शन होता है। अच्छा गाइस, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी बुक टू में से है और ये मॉडर्न हीरोज़ में से आता है। जो अटेम्प्ट करने होते हैं छः अटेम्प्ट करने होते हैं और यहाँ चॉइस थोड़ी कम होती है, आठ में से छः करने होते हैं, जबकि मॉडर्न प्रोज में से आपने नौ में से छः करने होते हैं। तो इनफैक्ट छः करने होते हैं तो ये भी दो नंबर का एक होता है, बारह मार्क्स का ये पोर्शन होता है। तो बीस ऑब्जेक्टिव के बारह, ये बत्तीस और बारह, फोर्टी फोर मार्क्स का आपका पेपर हो गया। अच्छा गाइज, उसके बाद इसका क्वेश्चन नंबर फोर जो होता है that's from goodbye mister Chips. Goodbye mister Chips जो होता है उसके अंदर भी बेसिकली शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चंस में से आपने टोटल जो दिए होते हैं बारह होते हैं और आठ अटेम्प्ट होते करने होते हैं। थोड़ी सी चॉइस बढ़ जाती है यहाँ पे।
और 8 मल्टीप्लाइड बाय 2 ये 16 मार्क्स का पोर्शन होता है। तो ये आ, मतलब 42 में 16 ऐड करें 58 मार्क्स बन जाते हैं टोटल। अच्छा जी, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 है एसेज का होता है। एसेज जो होते हैं ये आपको आई थिंक 4 आते हैं और 4 में से हाँ अमंग 4 टॉपिक्स आपने एक ऐसे अटेम्प्ट करना होता है। किस लेंथ का होता है, कितना लिखना होता है, ये भी इससे अगली वीडियोस में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये जो होते हैं 15 मार्क्स का ये पोर्शन होता है, 58 में ये 15 ऐड कर दे तो 73 बन जाते हैं। और गाइस उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 जो होता है ईडियम्स एंड फ्रेजेस का होता है। तो बेसिकली ये ईडियम्स एंड फ्रेजेस जो होते हैं ये 5 ईडियम्स या फ्रेजेस अटेम्प्ट करने होते हैं, 8 में से 3 की चॉइस होती है और ये हर एक के 2 नंबर होते हैं, टोटल 10 मार्क्स का ये पोर्शन होता है आपका। तो 73 में 10 ऐड करें तो वो 83 बन जाते हैं। अच्छा गाइस, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 जो होता है, ये 83 नहीं 85 बनते, मैं कहीं गलती कर गया हूँ। लास्ट वन जो होता है क्वेश्चन 7 होता है translation of Urdu paragraph into English. तो आपको पैराग्राफ दिया जाता है, उसको आपने उर्दू से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होता है। इसके रेलेवेंट जिन स्टूडेंट्स का मीडियम इंग्लिश होता है उनको जो होता है पैराग्राफ दे दिया जाता है और उस पैराग्राफ को reference to the context I think लिखना होता है। तो यहाँ पर ये 15 मार्क्स इसके होते हैं और ये एक आ, मतलब टोटल जो हम मार्क्स करते हैं। तो फिर अब देख लेते हैं मैंने कहाँ गलती की है। तो गाइस देखते हैं एमसीक्यूज़ जो हैं वो बेसिकली होते हैं 20 नंबर के। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 के 12, 20 और 12 32 और 12 44। हाँ, यहाँ मैंने 42 से आगे काउंट करना शुरू किया था तो यहाँ गलती मेरी पकड़ी गई। तो ये आपके सामने जो आपकी सारी की सारी Pairing Scheme, यानी कि आप जिसको पेपर पैटर्न भी कह सकते हैं, ये आपके डिस्प्ले पे मौजूद है। एक दफ़ा आप इसको आ, मतलब स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और डोंट यू वरी अबाउट, मैं जस्ट इससे आगे आपको आ, इसका गेस भी प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो गाइज़ ये बेसिकली हमारे पास Pairing Scheme है इंग्लिश की, इसको लेकर आपने तैयारी करनी है। और इसमें मेरी एक सजेशन है कि जो ग्रामर वाले और पूरे मार्क्स वाले क्वेश्चंस होते हैं उनको सबसे पहले अटैम्प्ट करें। लाइक आप जो है ट्रांसलेशन अगर आपको आती है तो उसको पहले अटैम्प्ट करें, 15 नंबर पक्के करें। ईडियम्स को पहले अटैम्प्ट करें, इसमें से अगर ईडियम्स आपने ठीक लिख दिए तो आपके जो मार्क्स हैं वो पूरे के पूरे आ जाने हैं। उसके अलावा ये जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं बुक 2 के और मतलब प्रोज़ के और हीरोज़ के, ये पूरे करें। गुड बाय मिस्टर चिप्स के ऐसे को बिल्कुल एंड पे ले जाएं, तो क्योंकि उसमें से मार्क्स डिडक्ट होने होते हैं। तो सबसे पहले वो वाले क्वेश्चंस करें जिसमें से आपके मार्क्स पूरे आने हैं। तो ये एक टिक ट्रिक है और मैंने यही, जब मैं स्टूडेंट था तो यही ट्रिक यूज़ करता था, तो मेरे मार्क्स इंग्लिश में बहुत अच्छे आते थे और फाइनली मेरे मार्क्स थे भी बहुत अच्छे इंग्लिश में इंटर में। तो ये नहीं मैं बताऊंगा कितने हैं, आपने कमेंट्स में पूछना, मुझे पता है। एनीवे गाइस, मेरी तरफ से आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक है। आपने इस वीडियो का लिंक जहाँ जहाँ शेयर कर सकते हैं करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो और, और वो जो है आ, उनकी तैयारी अच्छी हो सके और पेपर अच्छा हो सके। मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।